Welcome students, इस वीडियो में मैं माध्यमिक या High Madrasah Exam के लिए Algebra का important short answer type question part two और मेंसुरेशन का क्वेश्चन शेयर करूंगा। ओके, इससे पहले मैंने Algebra का पार्ट वन वीडियो बनाया था जिसमें मैंने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर टेन तक सॉल्व किया था, लेकिन अब टाइम नहीं होने की वजह से जस्ट मैं सिर्फ क्वेश्चन शेयर कर दे रहा हूँ। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन से यहाँ शेयर करूँगा और इसके बाद मेंसुरेशन भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बुक से बताऊँगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर इलेवन से होगा, आप यहाँ पे जस्ट, अ, क्वेश्चन देख लें और इसका pdf फाइल मैं दे दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप डाउनलोड करके भी रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया और इसका आंसर है fourteen comma twenty one. Question number twelve, ये देख ले क्वेश्चन, आंसर इसका है eighty six. Next question number thirteen quadratic surd से है, ये है क्वेश्चन नंबर थर्टीन और इसका आंसर है ज़ीरो। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ये दोनों दिया हुआ है और वैल्यू इसका निकालना है, इसका आंसर है फाइव। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये क्वेश्चन है, ठीक है, इसका वैल्यू निकालना है, इसका आंसर है टू। वीडियो को पॉज कर करके आप क्वेश्चन नोट कर ले और खुद से अगर हो सकता है तो सॉल्व कीजिए। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, ये ए का वैल्यू है, इसका वैल्यू हमें निकालना है, आंसर इसका फोर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ये P plus Q is to root over P Q का ratio two is to one है, तो पी इज टू क्यू क्या होगा, आंसर है वन इज टू वन। तो ये सभी था चैप्टर नाइन से था, ठीक है। फिर चैप्टर थर्टीन जो वेरिएशन या परिवर्तन है उसमें से कुछ क्वेश्चन है यहाँ पे, से पहला क्वेश्चन है। ओके, यहाँ पे प्रूव करना है थ्री वेरिएशन कांस्टेंट का प्रोडक्ट वन होगा, उनका गुणनफल एक होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, ये दिया हुआ है, देख लें। एक्स का वैल्यू निकालना जब y इक्वल टू सिक्स होगा, आंसर इसका फोर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है यहाँ पे, ये दोनों डायरेक्ट वेरिएशन में है तो हमें दिखाना होगा x y equal to constant होगा, जहाँ पे ए बी सी डी सभी कांस्टेंट है। और क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सॉरी ट्वेंटी वन है, ये दोनों डायरेक्ट वेरिएशन में है, तो फिर दिखाना है कि x by y plus y by x, ये एक्स होगा, ये कांस्टेंट होगा। तो ये ट्वेंटी वन क्वेश्चन Algebra से मैंने सिलेक्ट किया था, जो डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, कोई भी आ सकता है। ओके, इसके बाद हम आते हैं मेंसुरेशन पे, ठीक है। मेंसुरेशन का चार चैप्टर है, चैप्टर फोर, चैप्टर एट, चैप्टर ट्वेल्व और चैप्टर सिक्सटीन, ठीक है, रिड्यूस सिलेबस के हिसाब से दो हज़ार बाईस के लिए। तो सबसे पहले चैप्टर फोर जो क्यूबॉइड है या आयत घन का चैप्टर है, इसमें से मैं सिर्फ बुक से यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट लग रहा है वो मैं बताऊँगा। Okay, short answer type question में यहाँ से आप प्रैक्टिस कर ले question number one and question number two, question number one, question number two, ये दो कर लेंगे। ओके, और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एमसीक्यू में से भी क्वेश्चन आ जाता है, कभी मेन बड़े क्वेश्चन में से आ जाता है एक्सरसाइज से, या एमसीक्यू में से क्वेश्चन नंबर थ्री एक मरतबा कर लेंगे, ठीक है। एमसीक्यू में क्वेश्चन नंबर थ्री और ये टू मार्क्स के लिए। ओके, यहाँ पे इस तरह से होगा कि क्यूब का सरफेस एरिया है टू फिफ्टी सिक्स है, तो उसका वॉल्यूम फाइंड आउट करें इस तरह से। और यहाँ पे कुछ एक्सरसाइज से भी करना है, एक्सरसाइज फोर से है, तो यहाँ पे भी टू मार्क्स के लिए इम्पोर्टेंट होगा। Question number six, seven, eight और ten, question number six, question number seven, seven, question number eight, six, seven, eight और एक question number ten. Okay, question number six, seven, eight और क्वेश्चन नंबर टेन। और एक एप्लीकेशन यहाँ पे से करेंगे, एप्लीकेशन नंबर थर्टीन, टू मार्क्स के लिए। ओके, उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर एट यानी राइट सर्कुलर सिलेंडर लंबिताकार बेलन, तो इसके short answer type question two marks में से यहाँ से प्रैक्टिस कर लेंगे question number two and question number three. Okay, question number two and question number three. And उसके बाद यहाँ पर उसके यहाँ से करेंगे एक ये चीज़ भी कर लेंगे, ये true false fill in the blanks में ये क्वेश्चन नंबर थ्री एक मरतबा प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे जैसे फिल इन द ब्लैंक्स से टू मार्क्स का क्वेश्चन भी बन सकता है, और इसके साथ साथ यहाँ पर भी हम एक दो प्रैक्टिस करेंगे एमसीक्यू में से, जिससे एमसीक्यू में से ये question number two and question number three ये दो कर लेंगे। नेक्स्ट चैप्टर नंबर ट्वेल्व यानी स्फीयर या गोलक, इसके शॉर्ट आंसर में से करेंगे क्वेश्चन नंबर वन करेंगे, ठीक है, एंड क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे, ये दो कर लेंगे, और क्वेश्चन नंबर थ्री भी करेंगे, ये तीन कर लेंगे, और एमसीक्यू में से एक करेंगे, एमसीक्यू में से क्वेश्चन नंबर फोर कर लेंगे। यहाँ पे एमसीक्यू है, एमसीक्यू में से ये क्वेश्चन नंबर फोर कर लेंगे, ओके, टू मार्क्स के लिए।
And last chapter number sixteen, ठीक है, राइट सर्कुलर कोन लंबिताकार शंकु, पेज नंबर 228 में। तो इसके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में से करेंगे, क्वेश्चन नंबर वन कर लेंगे, क्वेश्चन नंबर टू कर लेंगे एंड क्वेश्चन नंबर थ्री, ये पहला तीन कर लेंगे। ओके, और एमसीक्यू में से ये कर लेंगे question number five, question number five, बस इतना ही। Okay, so best of luck for your final exam.